नमस्कार और welcome world affairs, मैं हूं prashant dhawan. Now recently in the sport of cricket एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। आईसीसी ने अब ऑफिशियली ये कह दिया है कि हमने अपील करी है कि 2028 olympics में cricket होना चाहिए एक प्रॉपर स्पोर्ट। यहाँ पे आप देखोगे ICC to push for cricket's inclusion in 2028 Olympics. 2024 में जो समर olympics होने हैं पेरिस में, वहां पर क्यों नहीं 2028 क्यों? देखो 2024 के olympics का शेड्यूल ऑलरेडी तय हो चुका है, तो वहां पर cricket को अब इंक्लूड करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। मगर जो 2028 के olympics होने हैं USA में इन लॉस एंजलिस, वहां पे पॉसिबिलिटी काफी हाई है कि आपको दिखे cricket as a proper sport. ये पहले हो नहीं पा रहा था क्योंकि बहुत सारे जो क्रिकेटिंग बोर्ड्स हैं, Australian cricketing board, English cricketing board, BCCI, सब में प्रॉपर सहमति थी नहीं कि क्या हम cricket को भेजें एट the Olympics. मगर अब फाइनली सहमति हो चुकी है। BCCI ने खुद कहा है कि हम चाहेंगे कि olympics में cricket एक स्पोर्ट बने बहुत जल्द। Now discuss करते हैं कि what this means for cricket, इससे cricket का कैसे एवोल्यूशन हो सकता है और यहाँ पर BCCI और बाकी जो बोर्ड्स हैं उनमें सहमति कैसे बनी। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर यह है कि आईसीसी के हेडक्वार्टर्स आपको कहां पर मिलेंगे? इंटरनेशनल cricket काउंसिल के हेडक्वार्टर्स आपको किस शहर में मिलेंगे? लंदन, केप टाउन, सिडनी या फिर दुबई? कमेंट सेक्शन में करिए आंसर। सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। Now I am sure ये वीडियो देखने से पहले आपने इस टॉपिक के बारे में कुछ आर्टिकल्स भी देखे होंगे ऑनलाइन, ट्वीट्स पढ़ी होंगी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आईसीसी कह रहा है कि ICC can confirm its intention to push for cricket's inclusion at the Olympics. और देखो इंटरनेशनल olympics कमेटी बिल्कुल चाहेगी कि cricket बने पार्ट ऑफ द Olympics, क्योंकि cricket सब कॉन्टिनेंट में एक बहुत बड़ा स्पोर्ट है। india, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, यहाँ पर एक क्रेजी cricket की फॉलोइंग है। एक्चुअली आप कह सकते हैं cricket के 90% फैंस आपको इन्हीं देशों में मिलेंगे। बाकी यूके और ऑस्ट्रेलिया में cricket ठीक है, पॉपुलर है, मगर उतना पॉपुलर नहीं है जितना यहाँ पर है। तो india जैसी एक ह्यूज मार्केट को अगर ये प्रॉपरली इन्वॉल्व करना चाहते हैं इन olympics, तो उसके लिए cricket इनके लिए मेन स्पोर्ट है। और I am sure 2028 के olympics में आपको cricket दिखेगा। और इसके बाद जो 2032 के olympics होने हैं इन ऑस्ट्रेलिया, जी हाँ 2032 के olympics होस्ट करेगा ऑस्ट्रेलिया, वहां पर तो पक्का आपको दिखेगा cricket. Now cricket की कौन सी फॉर्म यहाँ पे इंट्रोड्यूस करी जाएगी? टेस्ट मैच अगर करेंगे तो 5 दिन में एक मैच खत्म होगा, सो ऑब्वियसली टेस्ट मैच को यहाँ पर यूज करेंगे नहीं। टी ट्वेंटी फॉर्मेट की यहाँ पर बात की जा रही है। टी ट्वेंटी फॉर्मेट को लेकर काफी कंट्री सहमत है और अगर इसी फॉर्मेट को इंक्लूड किया जाता है एट the Olympics तो india के यहाँ पर 2 गोल्ड मेडल कंफर्म हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मेंस और विमेंस दोनों टीम जाएंगी and India will have a great opportunity to win 2 gold medals. क्योंकि अभी के लिए आप अगर देखो तो ये है टी ट्वेंटी टीम्स की ranking in the ICC table. England अभी के लिए टॉप पे है, बिल्कुल एक कदम पीछे आपको मिलेगा यहाँ पर india.
india की ओवरऑल cricket टीम आप अगर देखो तो पिछले 10 साल में बहुत इंप्रूव करी है। हमने ना सिर्फ world class batsman, world class fast bowlers भी प्रोड्यूस किए हैं। और देखो आईपीएल का इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होगा। आज के समय cricket की आप कह सकते हैं सबसे इंपॉर्टेंट लीग बन चुकी है आईपीएल। जो भी इंटरनेशनल क्रिकेटर्स हैं वो यहाँ पर खेलते हैं, हमारे प्लेयर्स को एक्सपीरियंस भी मिलता है। तो अगर इतने सारे एक्सपीरियंस के बाद, एक इतनी बड़ी मार्केट के बाद भी अगर हम गोल्ड यहाँ पे नहीं जीत पाए तो फिर तो मैं कहूँगा काफ़ी डिसअपॉइंटमेंट होगी। नाउ यहाँ पर आप ये पूछ सकते हैं कि कितने देश क्वालिफाई करेंगे खेलने के लिए और कितनी टीम्स खेलेंगी T twenty at the Olympics. देखो बताया जा रहा है कि टोटल एट कंट्रीज को यहाँ पे अलाउ करेंगे और बिल्कुल इसके लिए क्वालिफाइंग गेम्स भी होंगे before the actual Olympic games. तो मतलब आठ टीम्स यहाँ पे क्वालिफाई करेगी इवेंचुअली। नॉकआउट स्टेज की गेम होगी, मतलब कि एक गेम आप हारे आउट ऑफ द टूर्नामेंट, कुछ सेकंड चांस आपको मिलेगा नहीं अनलेस आप यहाँ पर हारते हो फाइनल्स में या फिर सेमीफाइनल्स में हारते हो, फिर आप ब्रॉन्ज के लिए खेलते हो, दैट इज डिफरेंट। मगर क्वार्टर फाइनल्स में हारे तो that is it, no medal for you. मगर इससे देखो ओवरऑल cricket की गेम काफ़ी हद तक इंप्रूव होगी, कंपटीशन इंप्रूव होगा, क्योंकि अब पॉसिबिलिटी है कि जो बड़े देश है, फॉर एग्जांपल USA है, USA की रैंक टी ट्वेंटी में मैं आपको बता दूं अभी के लिए है चौंतीस। उसके अलावा चाइना, चाइना की यहाँ पर रैंक है टी ट्वेंटी में सेवेंटी सेवन्थ। ये जो बड़े देश हैं ये भी अब cricket पे ज़रा फोकस करेंगे, क्योंकि इनको पता है कि टाइम अभी इनके पास है, सात साल हैं, एक प्रॉपर cricket टीम यहाँ पे खड़ा कर सकते हैं, क्योंकि यूएस और चाइना बिल्कुल चाहेंगे कि ये जो दो गोल्ड मेडल है मेंस और वुमेन्स cricket में, ये इनके हाथ से ना चले जाएं। तो ओवरऑल बिल्कुल cricket की जो पॉपुलैरिटी है ये बढ़ने वाली है इंटरनेशनली, और cricket का लैंडस्केप भी हो सकता है काफ़ी हद तक चेंज हो। अभी के लिए आप अगर देखो तो गिनती के रफली दस कंट्रीज हैं जहां पर cricket सीरियसली खेला जाता है, एक बड़ी लीग है, बड़ी मार्केट है। मगर एक बार यूएस, चाइना, इवन मैं कहूंगा जर्मनी, फ्रांस, इन सब कंट्रीज ने cricket को सीरियसली खेलना स्टार्ट कर दिया, फिर इंटरेस्टिंग होगा देखना कि क्या यहाँ पर india, पाकिस्तान, श्रीलंका या फिर इवन मैं कहूँगा वेस्ट इंडीज़, ये यहाँ पर टॉप एट में या फिर इवन टॉप टेन में अपनी जो जगह है ये मेंटेन कर पाते हैं या फिर नहीं। ना यहाँ पर आप यही पूछेंगे कि olympics में cricket को लाने में इतना टाइम क्यों लग गया। देखिए इसमें रिलेक्टेंस थी ऑलमोस्ट हर एक cricket बोर्ड की। एक यहाँ पे बहुत बड़ा इशू था रेवेन्यू शेयरिंग का कि रेवेन्यू यहाँ पे कैसे शेयर किया जाएगा, कैसे ब्रॉडकास्टिंग राइट्स यहाँ पे बांटे जाएंगे, जो क्रिकेटिंग कैलेंडर है उसमें से कैसे हम विंडो निकालेंगे, कैसे टाइम निकालेंगे olympics के लिए। तो काफ़ी इश्यूज थे, इस वजह से हमको cricket in the last fifty sixty years दिखा नहीं olympics में। आज से कई साल पहले नाइनटीन हंड्रेड में एक मैच हुआ था जहां पे ब्रिटेन ने जीता था गोल्ड मेडल, मगर उसको आप अगर छोड़ दो तो हमने प्रॉपरली cricket को कभी देखा नहीं है एट the Olympics. इसमें देखो एक बड़ा रीज़न ये भी था, india में ना ये इशू था कि cricket टीम भेजेगा कौन, क्या यहाँ पर टीम चूज करेगा आईओए इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन या फिर BCCI टीम चूज करेगा। तो इसको लेकर थोड़ा बहुत डिस्प्यूट था, मगर अब लग रहा है कि काफ़ी हद तक इश्यूज रिजॉल्व हो चुके हैं। BCCI के जो सेक्रेटरी हैं आज के समय जय शाह, इन्होंने कहा है कि बिल्कुल हम चाहते हैं कि olympics में cricket हमको दिखे।
और BCCI और आईसीसी इस मामले में सेम पेज पे आपको मिलेंगे। और रिसेंटली देखा गया है कि BCCI और आईओए ने मिलकर काम भी किया है। For example Indian Olympic team का जो मार्केटिंग बजट था वहां पर 10 करोड़ रुपए प्रोवाइड किए BCCI ने एट द Tokyo Olympics. उसके अलावा जो लोग यहाँ पर मेडल जीत के आए हैं उनको 4 करोड़ रुपए देने का वादा किया है यहाँ पर BCCI ने। और जब से OTT प्लेटफॉर्म्स अब आ चुके हैं, ऑनलाइन स्ट्रीमिंग अब कॉमन हो चुकी है, तब ऑलमोस्ट सारे जो 92 एसोसिएट मेंबर्स हैं और 12 टेस्ट प्लेइंग नेशंस हैं cricket में, सभी यहाँ पर एग्री कर रहे हैं कि we want cricket at the Olympics. और olympics के अलावा आप अगर देखो तो बिल्कुल cricket आपको दिखेगा 2022 के कॉमनवेल्थ गेम्स में भी। कॉमनवेल्थ गेम्स इस बार आपको पता है कि ये होने वाले हैं बर्मिंघम में इन यूके, मगर यहाँ पर इंडियन मेंस टीम पार्टिसिपेट नहीं करेगी। यहाँ पर सिर्फ वुमेन्स cricket को ऐड किया गया है एज ए स्पोर्ट, तो वुमेन्स टी ट्वेंटी आपको दिखेगा एट 2022 कॉमनवेल्थ गेम्स। उसके अलावा जो 2022 के एशियन गेम्स होने हैं इन चाइना, यहाँ पर cricket इंक्लूड होगा both men's and women's cricket. हो सकता है कि यहाँ पर india भी अपनी टीम देखे और आपको एशियन गेम्स में India versus Pakistan, India versus Sri Lanka ऐसे मैच देखने को मिले फॉर द गोल्ड और इवन सिल्वर मेडल। और जो 2022 के एशियन गेम्स हैं ये वैसे ही बहुत स्पेशल होने वाले हैं, क्योंकि ना सिर्फ इसमें cricket आपको देखने को मिलेगा, इसके अलावा ई स्पोर्ट्स मतलब कि वीडियो गेमिंग, जी हाँ वीडियो गेमिंग, इलेक्ट्रॉनिक स्पोर्ट्स को भी इन्होंने ऐड कर दिया है एज ए मेडल स्पोर्ट। तो वीडियो गेम्स खेल के भी लोग यहाँ पर गोल्ड सिल्वर ब्रॉन्ज जीतेंगे एट द एशियन गेम्स। उसके अलावा ब्रेक डांसिंग को भी ऐड कर दिया गया है एज ए स्पोर्ट, इसमें भी मेडल दिए जाएंगे गोल्ड सिल्वर ब्रॉन्ज। सो बहुत ही ज़रा मैं कहूँगा रेवोल्यूशनरी होने वाले हैं 2022 के एशियन गेम्स। इंटरेस्टिंग होगा देखना यहाँ पर क्या होता है। और फाइनली मैं आपसे पूछना चाहूँगा, क्या आप यहाँ पर मानते हैं कि cricket को होना चाहिए और एट द Olympics, या फिर आप मानते हैं कि नहीं टी ट्वेंटी प्रॉपर फॉर्मेट है नहीं, प्रॉपर फॉर्मेट टेस्ट cricket है, और अगर टेस्ट cricket को हम ऐड नहीं कर सकते एट द Olympics तो इससे अच्छा है कि cricket को ना ही भेजो एट द Olympics. लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। I am sure all of us would like to read your opinion. ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे, हेडक्वार्टर्स ऑफ द ICC ये आपको कहाँ पे मिलेंगे? सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी, सही आंसर नहीं यहाँ पे डी, दुबई में आपको मिलेंगे आईसीसी के हेडक्वार्टर्स। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे SSC, UPSC, bank, any examination, simply जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, चूज करो यहाँ पर exam of your choice. For example अगर आपको प्रिपेयर करना है for UPSC, click on UPSC CSE, get subscription, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। आइकॉनिक कोर्स खास इसलिए है क्योंकि यहाँ पे आपको मिलता है एक पर्सनल कोच जो इंश्योर करेगा कि प्रॉपरली आप ये कोर्स फॉलो करें, बीच में ढीले ना पड़ जाएं, आपको mains question answer practice session मिलेगा। तो जो 24 महीने का कोर्स है ये आप परचेज कर सकते हैं अगर आपके पास टाइम है, अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, you can purchase a 24 month course as well. मगर ये यहाँ पे जो प्राइस लिखा है ये पे मत कर देना, यूज करो यहाँ पे promo code PD10 and the prices will fall. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.